Hello friend, welcome to my YouTube channel Aartipriya cooking hub. और आज आप देख रहे हैं हम ये कच्ची केरी, इसे कच्चा आम भी कहते हैं। तो आज हम बनाने वाले हैं कच्चे आम का पना। ये जो कच्चा आम है, गर्मियों में इसका पना पीने से बहुत ज़्यादा ही हमें लाभ मिलता है। कैसे? जैसे गर्मियों में इसे पीने से हमें लू नहीं लगती है। तो इसे हम आज बनाएंगे कच्चे आम का पना। तो इसे हमने अच्छे से धो लिया है। अब इसको हम छील लेंगे। इसका जो छिलका है इसे हम उतार लेंगे। इस तरीके से इसका छिलका हम उतार लेंगे। सारे आम का हम ऐसे ही छिलका उतार लेंगे। हमने सारे केरियों को छील लिया है। इसे हम एक बार और वॉश कर लेंगे। इसे हमने धो लिया है फिर से। अब इसमें हम पानी ऐड करेंगे। तो ये हमने इसमें पानी ऐड कर दिया है। इसे अब हम बॉईल करेंगे। ये हमने गैस में रख दिया है। इसे अब हम बॉईल करेंगे जब तक ये पक ना जाए।
चलिए चेक करते हैं हमारे आम पके या नहीं। तो ये हमारे आम पक के रेडी है। इसे अब हमें गैस से उतार लेंगे हम और इसे हम ठंडा कर लेंगे। ठंडा होते तक हम जीरा जो है, हमें जीरे की ज़रूरत है, तो इसे हम भूंज लेंगे और चौकी और बेलन की सहायता से इसे हमने क्रश कर लिया है। अब हमारे जो आम है, इसका जो हम मांस है इसे उतार लेंगे और पूरा इसे अच्छी तरीके से क्रश कर लेंगे और इसका जो बीज है इसे निकाल के अलग कर देंगे। तो इसी तरीके से सारे आम को हमने कर लिया है। फ्रेंड्स, ये जो रेसिपी है गर्मियों के दिनों में आम इतने अच्छे आते हैं क्योंकि आम का ही सीज़न रहता है, तो ये रेसिपी बहुत अच्छी लगती है, ज़रूर ट्राई करें। देखिए हमने सारे आम को कर लिया है। अब ये हमारा जो आम पना है बनने के लिए तैयार है। तो इसमें मैंने एक कटोरी चीनी ऐड की है। आप कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं, ये खट्टा मीठा बनता है तो आप अपने हिसाब से इसमें ऐड कर सकते हैं। अब इसमें मैं डालूँगी आधा छोटा चम्मच नमक और आधा छोटा चम्मच काला नमक हम इसमें ऐड करेंगे। तो ये हमने दोनों ऐड कर दिया है। अब हम इसमें इसे हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है, चीनी मेल्ट हो जाए तब तक। अब इसमें हम भुना हुआ जीरा भी ऐड कर देंगे। तो ये हमने ऐड कर दिया है, इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेना है।
ये हमने अच्छे से मिक्स कर लिया। इसे अब हम फ्रिज में रख देंगे ठंडा होने के लिए, क्योंकि ये ठंडा ज़्यादा अच्छा लगता है। अब हमें ग्लास लेना है एक और उसे कै सर्व कैसे करना है वो मैं आपको बताती हूँ। तो एक कटोरी लेना है, एक कटोरी में नमक, थोड़ा मिर्च और थोड़ा काला नमक ऐड करना है और ग्लास को इसमें डिप करना है। इसे हम नींबू से अच्छे से ग्रीस कर देंगे। उसके बाद इसमें हमें जो नमक मिर्ची जो है इसमें डिप करना है। ये देखिए हमने ऐसे डिप कर लिया। अब हम इसमें आम पना डालेंगे। तो ये हमने लिया है ठंडा ठंडा खट्टा मीठा आम पना। अब इसे हम ग्लास में ट्रांसफ़र कर रहे हैं। ये हमने ट्रांसफ़र कर दिया। अब इसमें ये हमारा आम पना रेडी है। अब इसमें हम गार्निशिंग के लिए लगाएंगे मिंट, और ये हमने लगा दिया मिंट। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी तो मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।